जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel S G study पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे C I S F head constable नई भर्ती दो हज़ार बाईस के बारे में। जैसा कि दोस्तों अभी आप लोगों को पता है कि C I S F के अंदर बहुत सारी भर्तियां निकल रही है, तो अभी एक और भर्ती आप लोग के लिए आ गया, वो है C I S F head constable ministerial का, जिसमें कि मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बम्पर भर्ती है पूरे भारत के लिए दोस्तों। इसके लिए जो है एलिजिबिलिटी कंडीशन वो क्या रहने वाला है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, कौन कौन से बंदे इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, योग्यता क्या है, इसमें सैलरी क्या है, मतलब ए टू जेड जानकारी आप लोग बताएंगे। फॉर्म कब से भराएगा, लास्ट डेट क्या रहने वाला है। तो बस आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके उतना अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसको ओपन करते हैं और सब कुछ आप लोग को डिटेल में बताते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन को मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पर आप लोग को देखने को मिल जाएगा recruitment of assistant sub inspector stenographer and head constable minister in C I S F. देखो दो पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई, एक तो हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का, दूसरा है सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर का। जैसा कि आप लोग ने बी एस एफ की पिछली भर्ती देखी होगी ना, अभी फॉर्म आया था हेड कांस्टेबल बी एस एफ में मिनिस्ट्री का, सेम वैसा ही है, सब कुछ सेम टू सेम वैसा ही रहने वाला है, कुछ भी चेंज नहीं। तो आप दोनों चीज़ की तैयारी एक साथ कर सकते हो, ये अच्छा है। तो आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर मतलब कि फिलअप कीजिएगा। कैश कब से फॉर्म फिलअप होगा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फॉर्म का जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हो छब्बीस तारीख से, ठीक है, छब्बीस नौ दो हज़ार बाईस से फॉर्म फिलअप होगा और जो लास्ट डेट रहने वाला है पच्चीस दस, ठीक है, यानी कि छब्बीस सितंबर से स्टार्ट होगा और पच्चीस अक्टूबर तक आप इस फॉर्म को क्या कर सकते हो, मतलब कि भर सकते हो। मेल और फीमेल दोनों इसमें फॉर्म को फिलअप करेंगे। चलिए नीचे आते हैं, नीचे आते हैं ऑनलाइन फॉर्म इसका फिलअप होगा। आप लोग क्या कर सकते हो, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करोगे। इसका जो एग्जाम होगा वो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, वो सब कुछ बताया गया। इसमें आप लोग का पहले होगा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, ठीक है, उसके बाद आप लोग का क्या होगा, उसके बाद पी एस टी होगा, फिर डॉक्यूमेंटेशन, रिटन एग्जाम, सब कुछ आप लोग देख सकते हो, ठीक है, सब कुछ यहाँ पर आप लोग देखें। आते हैं हम नीचे, नीचे आने के बाद सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर दिखाते हैं सैलरी ले सैलरी की बात करते हैं तो सैलरी इसके अंदर आप लोगों को जो देखने को मिल जाएगा मेरे भाई, वो चीज़ यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर का लेवल फाइव के तो उनतीस हज़ार नौ सौ से लेकर बिरानवे हज़ार तीन सौ जाएगा। वही हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का जो सैलरी है लेवल फोर के तहत पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ तक जाने वाला है। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद बात करते हैं यहाँ पर टोटल वैकेंसी के बारे में। तो दो पोस्ट आप लोगों को सबसे पहले बताए थे, एक तो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर, जिसमें कि आप लोगों को टोटल एक सौ बाईस पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि आप लोग को डायरेक्ट मेल के लिए जो है चालीस, यहाँ पर फिर जनरल वालों के लिए तेरह, एस सी वालों के लिए सात, एस टी और ओ बी सी के लिए पच्चीस और ई डब्ल्यू एस के नौ, मतलब सीट सब में है आप लोग देख सकते हो। और फीमेल के लिए भी सारे में है, बस एस टी में नहीं है। बाकी यहाँ पर देख सकते हो डिपार्टमेंटल जो भी होंगे उनके लिए भी यहाँ पर निकाले गए। वहीं बात करते हैं मिनिस्ट्रियल में बहुत ज़्यादा पोस्ट है यार, चार सौ अट्ठारह पोस्ट वैकेंसी निकाली गई है और इसमें आप फिलअप कर सकते हो, बहुत मजा आने वाला है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो एक सौ बिरासी जो है यहाँ पर जनरल वालों के लिए, यहाँ पर देख सकते हो इकसठ एस टी वालों के लिए, यहाँ पर ओ बी सी वालों के टोटल एक सौ बारह पोस्ट है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सारे में कैटेगरीज वाइज पोस्ट निकाले गए, मेल के लिए कितना है, फीमेल के लिए कितना है, सब कुछ आप लोग यहाँ पर देख सकते हो पूरे अच्छे तरीके से मेरे भाई, ठीक है। चलिए नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद आप लोग को देखने को मिल जाएगा यहाँ पर सारी चीज़ें मतलब कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, जिसमें कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन स्टेनोग्राफर के लिए जो रखा गया है वो कौन कर सकते हैं, जो ट्वेल्थ पास है, ठीक है, किसी भी बोर्ड से, तो वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एज की बात करें अठारह से पच्चीस वर्ष रखा गया है और एज लिमिट किससे किसके बीच में होना चाहिए, तो छब्बीस दस उन्नीस सौ संतानवे से पच्चीस दस दो हज़ार चार के बीच में अगर आप लोग का डेट ऑफ बर्थ है तो आप इजीली इसे अप्लाई कर सकते हो। बाकी डेट ऑफ बर्थ में आप लोग को छूट भी देखने को मिल सकता है। अगर एस सी एस टी से आ रहे हो तो पाँच वर्ष का और ओ बी सी से आ रहे हो तो ठीक है आप लोग को तीन वर्ष का आप लोग को देखने को मिल जाएगा। बाकी डिपार्टमेंटल वालों को भी देखने को मिल जाएगा एज में छूट। आते हैं नीचे, नीचे आने के बाद आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा हाइट, जिसमें कि हाइट में आप लोग को बताया गया कि कितना आप लोग का हाइट चाहिए। मेल के लिए एक सौ पैंसठ और फीमेल के लिए एक सौ पचपन, जो कि शेड्यूल ट्राइब से आते हैं, मतलब एस टी से आते हैं उनके लिए। बाकी बात करते हैं नीचे आने के बाद यहाँ पर गोरखास डोगरा जो भी हिल एरिया से बिलोंग करते हैं एक सौ बासठ पॉइंट पाँच हाइट चाहिए और फीमेल के लिए डेढ़ डेढ़ सौ सेंटीमीटर हाइट चाहिए। नीचे बात करते हैं चेस्ट की, चेस्ट के लिए सतहत्तर से बिरासी आप लोग का नॉर्मल चाहिए। बाकी हिल एरिया से आते हैं तो उनको चेस्ट में भी छूट देखने को मिलेगा, फीमेल के लिए कोई चेस्ट की जरूरत नहीं है। नीचे आते हैं, इसमें है आप लोग का स्किल टेस्ट भी होगा, जैसे कि आप लोग का दस मिनट में अस्सी वर्ड पर मिनट आप लोग को क्या चाहिए, मतलब कि इसमें चाहिए सब इंस्पेक्टर स्टेनोग्राफर में। लेकिन वही B S F head sorry C I S F head constable ministerial की बात करते हैं तो उसमें आप लोग को पैंतीस वर्ड पर मिनट आप लोग को हिंदी या इंग्लिश में से दोनों टाइपिंग आना चाहिए, जाके तब होगा इसमें आप लोग का काम। उसका मेडिकल स्टैंडर्ड नॉर्मल जैसे रहता है वो सब कुछ आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, नीचे आने के बाद आप लोग को जो भी एक्स सर्विस मैन है उनको कुछ छूट देख इसमें देखने को मिल जाएगा। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद और भी कुछ इसमें है तो आप लोग को बताता हूँ। डिस्क्वालिफिकेशन अगर कुछ भी गलत पाया जाता है तो आप लोग को ज्वाइनिंग भी हो जाएगा, तब भी आप लोग को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। उसके अंदर में प्रोसेस जो रहेगा आप लोग का वो सब कुछ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद एक चीज़ और यहाँ पर है कि जो भी स्टेट है उनका जो रिसीव होगा फॉर्म कहाँ होगा, तो ये सब आप लोग देख सकते हो। अपने Telegram channel S G study पे डाल देंगे, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, सर्च करना है टेलीग्राम पर जाके एस जी स्टडी और ज्वाइन हो जाना, ठीक है। क्योंकि जितनी भी स्टेट यहाँ पर आप लोग देख रहे हो ना, इन सभी का फॉर्म कहाँ जाएगा, इस वाले सेंटर पे जाने वाला है जब भी ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करेंगे तो। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिला है। नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद क्या क्या लगने वाला है फॉर्म फिलअप करने के लिए, डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट कितने आ, मतलब कि साइज में लगेगा वो सब एक एम बी से कम साइज में होना चाहिए, वो सब आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद सबमिशन जो होगा लास्ट फॉर्म का पच्चीस तारीख यहाँ पर दिखा रहा है। अप्लीकेशन फीस जो आप लोगों को लगने वाला है सौ रुपये लगेंगे। बाकी एस सी एस टी जो भी फीमेल मिले उनको एक रुपये भी नहीं लगने वाले हैं फॉर्म फिलअप के लिए, तो ये चीज़ अच्छा बात है, ठीक है। बाकी मैंने सब कुछ आप लोग को डिटेल में बताया, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सब कुछ आप लोग को आ, मतलब कि इसमें बात कर लेते थोड़ा रिटन एग्जामिनेशन की, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इसमें चार सब्जेक्ट होंगे, ठीक है। General intelligence, general knowledge, arithmetic, general English और हिंदी होंगे। पच्चीस पच्चीस मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, पच्चीस पच्चीस नंबर दिए जाएंगे। एक सौ बीस मिनट के दो घंटा आप लोग को टाइम दिया जाएगा एग्जाम के लिए। बाकी नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद स्किल टेस्ट जिसमें कि आप लोग बता दें कि टाइपिंग वाइपिंग होगा ये सब चीज़। उसके बाद नीचे आते हैं, वही चीज़ सब कुछ आप लोग को बताया गया है इस नोटिफिकेशन में। बाकी मैंने सब कुछ आप लोग को डिटेल में बताया, कुछ भी चीज़ इसमें शायद से नहीं बचा कौन कौन से डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट बनाने आ, मतलब ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने के कौन कौन से चीज़ लगेंगे डॉक्यूमेंट, वो सब चीज़ इसमें दिया है। तो आप लोग टेलीग्राम पे जाकर आप लोग खुद से पढ़ सकते हो। बाकी कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लो, मैंने सब कुछ आप लोग को अच्छे तरह से इस वीडियो में बता दिया है। तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए और आप लोग सपोर्ट दिखाओ यार, मतलब आप लोग कमेंट नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो कर दो यार, इतना मेहनत से आप लोग के लिए वीडियो बना रहे हैं, ला रहे हैं, सब कुछ अपडेट कर रहे हैं, तो कर दो यार। बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आज से कंटिन्यू मिलेगा, चार पाँच दिन से हम नहीं थे तो इसलिए एक्टिव नहीं थे यूट्यूब पर, ठीक है। अभी से कंटिन्यू वीडियो मिलने वाला है, तो एक बार वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में अच्छे अपडेट के साथ, अच्छे क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।